आपको basic pay मिल जाएगा 25,500 रूपिज साथ में basic pay का 31% DA मिल जाएगा 7,905 रूपिज साथ में TPT allowance मिल जाएगा तो भारत का कुछ CTA है जहाँ पर maximum TPT allowance दिया जाता है तो अगर आपका posting उन CTO में होता है तो भी आपको maximum TPT allowance मिल जाएगा 4,716 रूपिज अगर आपका joining X-Class City में होता है तो भी आपको basic pay का 27% house rent allowance मिल जाएगा 6,885 रूपिज तो सब कुछ मिला कर आपको gross salary मिल जाएगा 45,006 रूपिज अभी आपका जो basic pay and DA है उसका 10% EMP tier 1 जो new pension policy है बो डिडाक्शन हो जाएगा 3,340 रूपिज and CGEGIS जो group insurance scheme है बो डिडाक्शन हो जाएगा 30 रूपिज and CGHS जो health insurance scheme है बो डिडाक्शन हो जाएगा 250 रूपिज तो gross salary से सब कुछ deduction होने के बाद आपको net salary मिल जाएगा 41,386 रूपिज अगर आपका joining X class city में होता है लेकिन अगर आपको minimum TPT allowance मिलता है 2,358 रूपिज तो भी आपको gross salary मिल जाएगा 42,648 and net salary मिल जाएगा 39,028 रूपिज अगर आपका joining Y class city में होता है तो भी आपको basic pay का 18 percentage house rent allowance मिल जाएगा 4,590 तो भी आपको gross salary मिल जाएगा 42,711 and net salary मिल जाएगा 39,091 रूपिज अगर आपका joining Y class city में होता है लेकिन अगर आपको minimum TPT allowance मिलता है तो भी आपको gross salary मिल जाएगा 40,353 and net salary मिल जाएगा 36,733 रूपिज अगर आपका joining Y class city में होता है तो भी आपको basic pay का 9 percentage house rent allowance मिल जाएगा 2,295 रूपिज तो भी आपको gross salary मिल जाएगा 40,416 and net salary मिल जाएगा 36,796 रूपिज अगर आपका joining Y class city में होता है लेकिन अगर आपको minimum TPT allowance मिलता है तो भी आपको gross salary मिल जाएगा 38,058 रूपिज and net salary मिल जाएगा 34,438 रूपिज maximum two children को हर महिने में 2,250 रूपिज का children education allowance मिलेगा साथ में पुड़ा family को free medical facility मिलेगा कुछ city है जहाँ पर higher rates of transport allowance मिलता है तो अगर आपका posting हादराबाद, पातना दिल्ली, आहमेदबाद, शुराट ऐसा city पर होता है तो आपको higher rates of transport allowance दिया जाएगा तो देखिए यहाँ पर जितना भी city है वो X class and Y class city है इन city को छड़ कर बारत का जितना भी city है वो X class city है